उदाहरण के साथ, प्रामाणिकता के साथ पेश करें। प्रतिपक्ष अपने पद की जिम्मेवारी को ईमानदारी से निर्वहन करिए। घटना में जाके जिले में शरीक होते थे। सच को
बिहार के नेता प्रतिपक्ष Tejaswi yadav अक्सर प्रदेश में होने वाली आपराधिक घटनाओं पर क्राइम बुलेटिन जारी करके मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर हमला करते रहते हैं। Tejaswi ने एक बार फिर से एक्स अकाउंट से क्राइम बुलेटिन जारी किया और इस बार भी उन्होंने नीतीश पर हमला बोला। अब इस पर बीजेपी नेता और डिप्टी सीएम vijay sinha ने जोरदार पलटवार किया है। डिप्टी सीएम ने कहा कि नेता प्रतिपक्ष संवैधानिक पद पर हैं, हर आदमी की जिम्मेदारी होती है। बीजेपी नेता ने पूछा कि जहां भी इस तरह की घटना हुई है या Tejaswi yadav जिक्र कर रहे हैं, कितने जगह पर नेता प्रतिपक्ष गए, क्या सच को जानने का प्रयास किए हैं? उन्होंने कहा कि मैंने भी नेता प्रतिपक्ष की जिम्मेदारी निभाई है, लेकिन उन्होंने अपनी जिम्मेदारी ठीक से निभाई है क्या? और उन्होंने किस तरीके से Tejaswi पर हमला बोला, वो आप सुनिए।
के नेता प्रतिपक्ष संवैधानिक पद है, हर आदमी की जिम्मेवारी होती है। जहां भी इस तरह की घटना का वो जिक्र कर रहे हैं, कितने जगह नेता प्रतिपक्ष गए, सच को जानने का प्रयास किए हैं क्या? मैं भी नेता प्रतिपक्ष का जिम्मेवारी निभाया हूं, विधानसभा अध्यक्ष का भी पद का जिम्मेवारी निभाया हूं। आज नेता प्रतिपक्ष के रूप में 507 दिन में 341 दिन हर घटना में जाके जिले में शरीक होते थे, सच को जानते थे, सरकार को सजग करते थे, प्रशासन पर हम बात करते थे। ये कहें से किसी को डांटा आंकड़ा दे दिया, उसकी सच्चाई जाने बिना उस पर क्या सरकार की एक्शन हुई है, त्वरित गति से क्या कार्रवाई हुई है। नेता प्रतिपक्ष अपने पद की जिम्मेवारी को ईमानदारी से निर्वहन करिए। सरकार सजगता से एक्शन ले रही है, कार्य कर रही है और अपराध भ्रष्टाचार की मानसिकता नहीं चलेगा, ये संकल्पित है सरकार।
उन्होंने कहा है सत्ता संरक्षित अपराध हो रहा है।
एक भी उदाहरण के साथ, प्रामाणिकता के साथ पेश करें। Vijay sinha तो नेता प्रतिपक्ष के रूप में यही मुजफ्फरपुर में उन्हीं के राजद के मंत्री इजराइल मंसूरी की प्रामाणिकता के साथ सदन में हमने रखा था। आप एक भी प्रामाणिकता पेश करिए। कोई मतलब नहीं है सिर्फ भ्रम फैलाना, लोगों को बरगलाना और अपनी राजनीति जिंदा रखना। ये उस पद को कहीं से ईमानदारी से उस पद की जिम्मेवारी निर्वहन नहीं कर रहे।